नमस्कार and I welcome you to Study Hub. In this video we will discuss about the Ganga river system. Indus river system हम पहले पढ़ चुके हैं, उसकी Tributaries भी पहले पढ़ चुके हैं। आज हम Ganga River System पढ़ने जा रहे हैं, ठीक है। तो बेसिकली river system क्या होता है, जब हम एक मेन रिवर को उसकी Tributaries के साथ पढ़ते हैं तो उसको क्या बोलते हैं, उसको बोलते हैं river system. तो Ganga River System में हम गंगा की Tributaries भी पढ़ेंगे, लेकिन आज के लेक्चर में हम सिर्फ गंगा के बारे में जानेंगे जनरली। एक और चीज़ जो मैं आपको बताना चाहता हूँ, जैसे कि दो Tributaries हैं, अगर ये फ्लो कर रही हैं, ठीक है, दो Tributaries अगर फ्लो कर रही हैं, ठीक है, एक ये है और एक ये है। इस ट्रिब्यूटरी में जो पहली वाली ट्रिब्यूटरी है इसमें अगर 500 लीटर पानी है और इसमें अगर 1000 लीटर पानी है, ठीक है, हाइपोथेटिकली स्पीकिंग अगर इसमें है 500 लीटर पानी है और इसमें 1000 लीटर पानी है, तो जो आगे नाम चलेगा, जिस नेम से आगे ये रिवर जानी जाएगी वो बड़ी वाली रिवर से जानी जाएगी। फॉर एग्जांपल अगर ये ए रिवर है, ये बी रिवर है, तो ये जो रिवर इन दोनों को मिला के बनेगी ये बी रिवर होगी, बड़ी वाली का नाम दिया जाएगा। अगर ऐसे एक और एग्जांपल लें, एक ये ट्रिब्यूटरी है, एक ये ट्रिब्यूटरी है, ठीक है, ये मिला के आगे रिवर बनाती है। ये ए ट्रिब्यूटरी है, ये बी ट्रिब्यूटरी है, दोनों का 1000 लीटर पानी है, दोनों में 1000 लीटर पानी है, ठीक है। तो वो जो मेन रिवर है जो आगे जाके ये बना रही है, उसका जो नेम है वहाँ पे नेम चेंज हो जाएगा, यहाँ पे नेम जो है चेंज नहीं होगा, यहाँ पे नेम जो है वो चेंज हो जाएगा, यहाँ पे नेम चेंज नहीं होगा। ये बात इंपॉर्टेंट है, आपको जाननी चाहिए, आपको पता होनी चाहिए। जब दो रिवर्स की जो गहराई है, उनका जो वॉल्यूम है सेम होता है, तो रिवर का जो नेम है वो चेंज हो जाता है। जब दो रिवर्स का वॉल्यूम सेम नहीं होता है तो रिवर का नेम चेंज नहीं होता है। जो बड़ी वाली रिवर है उसका ही नाम आगे जो है वो चेंज होता है, तो उसका ही नाम आगे चलता है, ठीक है। Ganga River System जो है ये उत्तराखंड में ग्लेशियर है, गंगोत्री ग्लेशियर, ठीक है, गंगोत्री ग्लेशियर है, वहाँ गोमुख से ये निकलती है, ठीक है। जो अगर स्पेसिफिकली अगर हम बात करें, गोमुख से Ganga River जो है वहाँ से निकलती है। और ड्रेन कहाँ पे करती है, ये ड्रेन करती है बे ऑफ बंगाल में। इतना तो मोटा मोटा आपको पता होना चाहिए, ठीक है। अगर हम देखें तो ये कहाँ से निकलती है, उत्तराखंड। उत्तराखंड में कहाँ से, गंगोत्री ग्लेशियर से, मोर स्पेसिफिकली स्पीकिंग गोमुख से निकलती है। और ड्रेन कहाँ करती है, कहाँ जाके ये लास्ट मंथ होती है, बे ऑफ बंगाल में। लेकिन उससे पहले ये मेघना रिवर से मिलती है बांग्लादेश में, और जो मेघना रिवर है वो बांग्लादेश में ही ओरिजिन होता है उसका, और बाद में गंगा उससे जाके मिलती है और फिर ये ड्रेन होती है बे ऑफ बंगाल में। ये मैं आपको आगे बता दूंगा। तो Ganga river system is the largest river system in India. जब हम लार्जेस्ट बोलते हैं तो इट मीन्स हम इसके वॉल्यूम के हिसाब से बोल रहे हैं, ठीक है। It is largest river system in India. ये इंडिया, नेपाल और बांग्लादेश को कवर करता है, जिसमें 79% एरिया जो है ये इंडिया में कवर करता है।
जब ये निकलती है, जब ये उजागर होती है, ओरिजिन होता है उसका, तो मैक्सिमम पीपल जो मानते हैं वो मानते हैं एज अ भागीरथी, ठीक है। ये मैं आपको बताता हूँ आगे। Ganga river को मेनली उसके हेड स्ट्रीम से जाना जाता है। हेड स्ट्रीम कौन सी है इसकी? भागीरथी रिवर। वेरियस मूवीज में आप देखेंगे जो भागीरथी है उसका नाम लिया जाता है, अलकनंदा का नाम नहीं लिया जाता है। हालांकि ये जो अलकनंदा और भागीरथी दोनों जब मिलती हैं देवप्रयाग में, देवप्रयाग में जब मिलती हैं भागीरथी और अलकनंदा, फिर ये गंगा इसको बोला जाता है। क्या बोला जाता है इसको? गंगा बोला जाता है। अलकनंदा और भागीरथी रिवर जब देवप्रयाग में मिलती हैं तो इनको गंगा बोला जाता है। उसके बाद ये फ्लो करती है, हमारी इलेवन स्टेट से फ्लो करती है और फिर ये ड्रेन होती है बे ऑफ बंगाल में। यह है इलेवन स्टेट्स जहाँ से Ganga river फ्लो करती है, उत्तराखंड, हिमाचल, हरियाणा, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, बिहार, दिल्ली। तो ये जो इलेवन स्टेट्स है यहाँ पे हमारी, यहाँ से हमारी Ganga river जो है वो फ्लो करती है। Ganga river को हम सेक्रेड रिवर का दर्जा भी दिया गया है और उसको हमने नेशनल रिवर का दर्जा भी दिया हुआ है। सेक्रेड रिवर और नेशनल रिवर का दर्जा हमने इसको Ganga river को दिया गया है। यहाँ पे पानी कहाँ से आता है? पानी आता है यहाँ पे जो हिमालय पे स्नोफॉल होती है वहाँ से पानी आता है, बारिश होती है जो उससे पानी आता है, और जो Tributaries हैं इसकी जो फ्रेश वाटर लेके आती हैं इसके अंदर, ठीक है, वहाँ से Ganga river को पानी मिलता है। तो Ganga river को पानी कहाँ से मिलता है ये यहाँ पे आपको मैंने बता दिया। इलेवन स्टेट से फ्लो करती है, Himalayan snowfall, rainfall and tributary से इसको पानी मिलता है। इसको हम बांग्लादेश में पद्मा कहते हैं। इसको अगर बांग्लादेश में पद्मा कहते हैं तो जो ब्रह्मपुत्र आती है उसको हम बांग्लादेश में क्या कहते हैं? उसको कहते हैं जमुना, ठीक है। गंगा को हम पद्मा कहते हैं और ब्रह्मपुत्र को हम बांग्लादेश में जमुना कहते हैं। ये गंगा और ब्रह्मपुत्रा बांग्लादेश में जब मिलती हैं मेघना से, सबसे पहले ये दोनों मिलती हैं, पहले गंगा और ब्रह्मपुत्रा मिलती हैं, उसके बाद ये मेघना से मिलती है और मेघना जाके क्या होती है, बे ऑफ बंगाल में ड्रेन होती है, ठीक है। ये तीनों फिर बे ऑफ बंगाल में ड्रेन होती है। इसकी left bank tributaries हैं और राइट बैंक Tributaries हैं। मैंने आपको बताया था left bank tributaries कैसे बनती हैं लेफ्ट, और राइट बैंक Tributaries को राइट क्यों बोलते हैं। These are the left bank tributaries and these are the right bank tributaries. ये देखिए यहाँ पे आपकी कंफ्यूजन जो है बड़े बच्चों को यहाँ पे रहती है, बांग्लादेश में खासकर बड़ी कंफ्यूजन रहती है। ये आ रही है गंगा, ठीक है, ये इसकी Tributaries है। आपको मैंने यहाँ पे बताया था कि गंगा के पैरेलल कौन सी नदी जो है वो चलती है, बाद में आके गंगा को मिल जाती है, वो है यमुना। यमुना जो है यहाँ पे आप देख रहे हैं ये गंगा के बिल्कुल पैरेलल चल रही है और पैरेलल आने के बाद ये यहाँ पे गंगा के साथ मिल रही है। This is important question, आपको ध्यान रखना चाहिए। गंगा के जो पैरेलल नदी चलती है ट्रिब्यूटरी उसकी, वो कौन सी है? वो यमुना है और ये इसकी राइट बैंक ट्रिब्यूटरी है। गंगा यहाँ से देखो, यहाँ से उजागर हो रही है। अगर गंगा यहाँ से उजागर हो रही है तो यहाँ पे अगर आप खड़े होकर देखेंगे तो आपका राइट हैंड जो है यहाँ पे जाएगा और लेफ्ट हैंड यहाँ पे जाएगा। तो ऐसे ही तय होता है कि राइट बैंक ट्रिब्यूटरी और left bank tributary कौन सी है।
तो Ganga River जब एंटर करती है बांग्लादेश में तो एंटर करते इसकी जो एक डिस्ट्रीब्यूटरी जो है हुगली, वो इससे अलग हो जाती है। हुगली हुगली रिवर पे ही कोलकाता जो है वो बसा हुआ है, ठीक है। कोलकाता सिटी जो है वो हुगली रिवर पे ही है, ये हुगली रिवर है। और उसके बाद गंगा जो है आगे जाती है और ब्रह्मपुत्रा से मिलती है। गंगा का नाम हो जाता है पद्मा, ये है पद्मा, और ब्रह्मपुत्र का नाम हो जाता है जमुना, ठीक है। पद्मा और जमुना जो है ये बांग्लादेश में मिलती हैं, ठीक है। और यहाँ से जो है मेघना आती है, मेघना का जो ओरिजिन है वो बांग्लादेश में लोकली होता है, और मेघना में जाके ये जमुना और पद्मा मिलती हैं। Jamuna means Brahmaputra and Padma means Ganges, ठीक है। तो ये दोनों मिलती हैं मेघना में, और ये तीनों रिवर फिर क्या करती हैं, ड्रेन करती हैं बे ऑफ बंगाल में, ठीक है। This is the mouth of Ganga. ये आपको समझ आया, ये कंफ्यूजन जो है समझ आई। गंगा का नाम पद्मा और ब्रह्मपुत्रा का नाम जमुना, ये दोनों मिलती हैं बांग्लादेश में, और फिर पहले खुद दोनों मिलती हैं, फिर उसके बाद ये मेघना में मिलती है, और फिर मेघना में, मेघना जो है वो ड्रेन होती है बे ऑफ बंगाल में। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये है यमुनोत्री, गंगोत्री, केदारनाथ और बद्रीनाथ। क्या बद्रीनाथ से सबसे पहले आती है विष्णु गंगा, ठीक है। विष्णु गंगा आती है बद्रीनाथ से, और धौली गंगा ये कहाँ पे आके मिलती हैं, ये मिलती है विष्णु प्रयाग से, ठीक है। विष्णु प्रयाग में जहाँ पे विष्णु गंगा मिलती है धौली गंगा से, उसको बोलते हैं विष्णु प्रयाग, ठीक है। इन दोनों की जो गहराई है वो सेम है, इन दोनों का वॉल्यूम जो है वो सेम है, ये दोनों सेम रिवर है, ठीक है। तो सेम रिवर नहीं है, मेरे कहने का मतलब ये दोनों का वॉल्यूम सेम है, ठीक है, दोनों में पानी एक जैसा है, दोनों की गहराई एक जैसी है। तो इनका नाम जो है आगे जाके चेंज हो जाता है, इनको बोलते हैं अलकनंदा। मैंने आपको बताया था ना, जब ए और बी की जो है गहराई सेम हो तो वहां पे नाम आगे चेंज हो जाता है, उसको बोलते हैं अलकनंदा। तो यहाँ पे आगे नाम चेंज हो जाता है तो उसको बोलते हैं अलकनंदा। तो अलकनंदा जब नंदाकिनी से मिलती है तो उसको बोलते हैं नंद प्रयाग, नंद प्रयाग, ठीक है। एन से नंद प्रयाग और एन से नंदाकिनी। नंदाकिनी जब अलकनंदा में मिलती है तो उसको क्या बोलते हैं, क्या बोलते हैं उसको, नंद प्रयाग। फिर यहाँ पे आगे आके पिंडर रिवर जो है, पिंडर रिवर मिलती है अलकनंदा से। अब अलकनंदा जो है वो मोर गहरी रिवर है, नंदाकिनी जो है इतनी गहरी रिवर नहीं है, वो छोटी रिवर है, तो आगे अलकनंदा ही नाम चलता है, ठीक है। तो यहाँ पे पिंडर रिवर आके मिलती है तो इसको बोलते हैं कर्णप्रयाग, जहाँ पे पिंडर रिवर और अलकनंदा मिलती है। आगे जाके अलकनंदा किससे मिलती है, मंदाकिनी से, मंदाकिनी से मिलती है। तो यहाँ पे जो है जगह का नाम क्या है, यहाँ पे जगह का नाम है रुद्रप्रयाग। रुद्रप्रयाग में अलकनंदा मंदाकिनी से मिलती है। आगे जाती है अलकनंदा तो किससे मिलती है, भागीरथी से। ये जो है ये मेन रिवर, मोस्टली पीपल जो है, ठीक है, मोस्टली पीपल यहाँ पे इसको भागीरथी के नाम से जानते हैं, गंगा को भागीरथी से नाम से जानते हैं। यहाँ पे रिवर में सेल्फ प्यूरिफिकेशन की क्वालिटी है। यहाँ पे एक वायरस पाया जाता है जिसको बोलते हैं बैक्टीरियोफेज, ये मैं आपको आगे बताऊंगा, ठीक है। इसमें अपने पानी को प्यूरिफाई करने की क्षमता है।
तो यहाँ पे जो भागीरथी जब इससे मिलती है तो उसको बोलते हैं देवप्रयाग। और यमुनोत्री से निकलती है यमुना, जो कि इसके पैरेलल चलती है और आगे जाके इससे मिलती है। ये आपको ध्यान में रखना है। अच्छा, यमुना गंगा से कहाँ मिलती है? ठीक है, यमुना गंगा से कहाँ मिलती है ये पता है आपको? यमुना जो है वो गंगा से मिलती है प्रयागराज में, ठीक है, प्रयागराज में। यमुना जो है वो गंगा से मिलती है प्रयागराज में। ये आप मैप जो है ना ध्यान में रखिएगा, और ये भी ध्यान रखिएगा यहाँ पे नाम चेंज क्यों जाता है और यहाँ पे आगे नाम अलकनंदा ही चलता है। ये जो है ये हैंड रिटन मैप है, ये हैंड रिटन मैप है। ये मैप मैंने इसलिए यहाँ पे डाला है कि एनीवन, जो भी इंसान ज़्यादा इन्फॉर्मेशन गैदर करना चाहता है, किसी को ज़्यादा जानना है, यहाँ पे मैंने Tributaries के साथ वो कहाँ मिल रही हैं, वो लोकेशन क्या है, कहाँ पे मिल रही है, ठीक है, ये सारी मैंने यहाँ पे लोकेशन भी डाली है, कहाँ कहाँ से गुजर रही हैं, ठीक है, ये सारी लोकेशन जो है मैंने यहाँ पे डाली हुई है। Anyone who want more information on Ganga and its tributaries, वो इस मैप को रेफर कर सकता है, इस चीज़ को रेफर कर सकता है, ठीक है। जैसा कि मैं आपसे बात कर रहा था, बैक्टीरियोफेज एक ऐसा वायरस है, एक ऐसा वायरस है जो कि गंगा के पानी को साफ़ सुथरा बनाता है, ठीक है। ये एक ऐसा वायरस है जो गंगा के पानी को साफ़ सुथरा बनाता है, उसको पीने लायक बनाता है। वहाँ पे लोग अपना स्पिरिचुअल बाथ भी लेते हैं। ये जो वायरस है, ये जो वायरस है इसका नाम मैंने यहाँ पे लिखा है, ठीक है। ये वायरसेस के नाम है Salmonella phage S J forty six, S T sixty four B, these are the viruses जो कि बैक्टीरियोफेज हैं, ठीक है। इस बैक्टीरियोफेज को हम क्या बोलते हैं, बैक्टीरिया ईटर भी कहते हैं, ठीक है। इसको हम बैक्टीरिया ईटर भी कहते हैं, और ये इन्फेक्ट करता है किसको, बैक्टीरिया को। बैक्टीरिया को ख़त्म करता है पानी में और उस पानी को पीने लायक बनाता है। जहाँ से गंगा ओरिजिन होती है वहाँ पे जो है पॉपुलेशन काफ़ी कम है, ठीक है, यहाँ पे पॉपुलेशन काफ़ी कम है। पॉपुलेशन कम होने की वजह से यहाँ पे पॉल्यूशन काफ़ी कम है और यहाँ पे पानी ज़्यादा साफ़ सुथरा है। ये जो बैक्टीरियोफेज है ये यहाँ पे अपना काम करता है और पानी को साफ़ सुथरा यहाँ पे बनाता है। लेकिन जब नीचे गंगा शहर में आती है, सिटीज़ में आती है, बिग सिटीज़ में आती है, तो वहाँ पे क्या होता है कि पॉल्यूशन काफ़ी ज़्यादा है और ये बैक्टीरियोफेज अपना ठीक से काम नहीं कर पाता। वेरियस प्रोग्राम जो है वो हमारी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने चलाए हैं इस पॉल्यूशन को कम करने के लिए, सीवेज को कम करने के लिए, ठीक है। फॉर एग्जांपल नमामि गंगे प्रोग्राम, ठीक है, नमामि गंगे जो है, गंगा एक्शन प्लान, ये सब चलाए गए हैं ताकि पोल्यूशन जो है वो गंगा में कम से कम हो। Ganga is also called the national river of India. ये मैंने आपको बताया नेशनल रिवर ऑफ इंडिया इसको किसने डिक्लेयर किया और कब किया? It was declared as national river of India on November four two thousand eight by prime minister Manmohan Singh. उस टाइम मनमोहन सिंह प्राइम मिनिस्टर थे, इन्होंने इसको क्या किया, हमारी नेशनल रिवर जो है उसको डिक्लेयर किया। Ganga river को नेशनल रिवर डिक्लेयर करने का एक, एक रीज़न ये भी था कि यहाँ पे जो है गंगा एक्शन प्लान को अच्छे से इम्प्लीमेंट किया जाए, ठीक है, लोग ध्यान रखें, लोग पोल्यूशन कम फैलाएं, इसलिए इसको नेशनल रिवर भी डिक्लेयर किया गया। वैसे भी ये इसको हम हॉलीएस्ट रिवर मानते हैं अपनी हिंदुइज्म जो धर्म है वहाँ पे इसकी वर्शिप की जाती है एज ए गॉडेस, ठीक है। गंगा की जो है, गंगा की हम पूजा करते हैं, ठीक है, और ये सिग्निफाई करती है प्योरिटी और स्पिरिचुअलिटी।
There are some important facts about river Ganga. ये इंपॉर्टेंट फैक्ट्स आप यहाँ पे दे सकते हैं। ये हिमालय से निकलती है, ठीक है, फिर गंगा प्लेन से, ये यहाँ पे अपने प्लेन से, ठीक है, जो नॉर्दर्न इंडिया में प्लेन्स है वहाँ पे फ्लो करती है और लास्ट में आके बे ऑफ बंगाल में ड्रेन करती है। सबसे अच्छा, बे ऑफ बंगाल में ड्रेन करने से पहले किससे मिलती है? ब्रह्मपुत्रा से। फिर ये दोनों किससे मिलती है? मेघना से। और फिर ये ड्रेन होती है कहाँ पे? बे ऑफ बंगाल में। हमारे ट्रेडिशन और हमारे कल्चर में रिवर गंगा को गॉडेस की तरह मानते हैं हम, ठीक है, और इस पे बाथ लेने से, ठीक है, इसमें डिप लगाने से हमें मोक्ष मिलता है, मोक्ष की प्राप्ति होती है और यहाँ पे हमारे पाप भी जो हैं वो माफ़ होते हैं, ऐसा माना जाता है। रिवर गंगा जो है जहाँ से गुजरती है वहाँ पे कुछ सेक्रेड प्लेसेस भी हैं, ठीक है। ये सेक्रेड प्लेसेस ये देख लीजिए आप, गंगोत्री, हरिद्वार, प्रयागराज, वाराणसी, कालीघाट, ये जो है कुछ सेक्रेड प्लेसेस हैं जो रिवर गंगा के रास्ते में पड़ती हैं। Ganga river जो है वो होलीएस्ट है हिंदुओं की, ठीक है। यहाँ पे फोर वेदास में से एक वेदा जो ऋग्वेद है वहाँ पे इसका मेंशन मिलता है। रेप्टाइल्स और मैमल्स का हैबिटेट है river Ganga. National aquatic animal जो डॉल्फिन है वो भी यहाँ पे पाई जाती है, ठीक है। मेनली इसको हम भागीरथी रिवर से जानते हैं जब ये निकलती है। देवप्रयाग में आपको मैंने बता दिया भागीरथी अलकनंदा मिलती है। विष्णु प्रयाग में धौली गंगा अलकनंदा मिलती है। ये आप ध्यान रखिएगा, ये मैंने आपको मैप में पीछे बता दिया था। अच्छा, तो इसकी जो लार्जेस्ट ट्रिब्यूटरी है, लार्जेस्ट मीन्स जब हम लार्जेस्ट बोलते हैं, largest means in case of volume, ठीक है, वॉल्यूम, तो इसकी जो सबसे बड़ी ट्रिब्यूटरी है वो कौन सी है? वो है Ghaghara river. Ghaghara river largest tributary है with respect to the volume of river. तो this is about Ganga, this is only about Ganga. इसकी Tributaries के लिए बिल्कुल भी नहीं पढ़ाया गया है, ये सिर्फ गंगा के बारे में था। Tributaries के बारे में हम अगला लेक्चर देखेंगे, ठीक है। So thank you so much and see you in the next lecture.